दोस्तों, आज स्वीडन की कंपनी साब ग्रुप ने एमआरएफए डील में भारत को एक ऐसा ऑफर दिया है जो ऑफर अभी तक भी अमेरिका और फ्रांस की तरफ से भारत को नहीं दिया गया है। आप सभी ये बात जानते हो कि एमआरएफए डील में साब ग्रुप ने अपना ग्रिपेन ई फाइटर जेट भारत को ऑफर किया हुआ है। इस फाइटर जेट को लेकर आज साब ग्रुप की तरफ से भारत को ऑफर देते हुए बोला गया है कि अगर भारत 114 फाइटर जेट की डील में हमारे ग्रिपेन ई फाइटर जेट को लेता है तो इस फाइटर जेट की पूरी असेंबली हम भारत के अंदर तो लगाएंगे ही, साथ में अपने फाइटर जेट की शत प्रतिशत टेक्नोलॉजी भी हम भारत के साथ शेयर करेंगे। भारत को विश्वास दिलाने के लिए साब ग्रुप की तरफ से ये भी बताया गया है कि हम पहले ही ब्राजील को अपने ग्रिपेन ई फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी शेयर कर चुके हैं। साथ में साब ग्रुप का कहना है कि अगर भारत हमारे फाइटर जेट को एमआरएफए डील में चुनता है तो हम अपने फाइटर जेट की डिलीवरी भारत को सुपर फास्ट करेंगे, क्योंकि एमआरएफए डील को लेकर भारत की तरफ से बोला गया है कि हम केवल उसी देश से फाइटर जेट को खरीदेंगे जो देश अपने फाइटर जेट की पूरी टेक्नोलॉजी हमको देगा, अपने फाइटर जेट को भारत के अंदर ही बनाएगा और हर साल हमारी वायुसेना को 18 फाइटर जेट भारत में ही बना कर देगा। भारत की इन शर्तों को देखते हुए साब ग्रुप का कहना है कि हम आपको 18 फाइटर जेट नहीं देंगे, बल्कि एक साल में 18 फाइटर जेट की जगह पर 25 फाइटर जेट को भारत के अंदर ही बनाकर भारतीय वायुसेना को देंगे। ग्रिपेन ई फाइटर जेट को देखा जाए तो ये फाइटर जेट काफी ज्यादा कैपेबल फाइटर जेट है, क्योंकि एक फ्रेंडली एक्सरसाइज के दौरान ग्रिपेन ई फाइटर जेट ने चाइना के जे इलेवन फाइटर जेट के भूत को उतार कर रख दिया था। Gripen E fighter jet F sixteen fighter jet को भी लॉन्ग रेंज कॉम्बैट में पानी पिला चुका है। साब ग्रुप की तरफ से जो ये ऑफर भारत को दिया जा रहा है, अभी तक ऐसा ऑफर ना तो अमेरिका ने भारत को दिया है और ना ही फ्रांस ने भारत को इस तरीके का कोई ऑफर दिया है। हालांकि फ्रांस और अमेरिका ये वो दोनों ही देश हैं जो अपने अपने फाइटर जेट तो भारत को बेचना चाहते हैं, लेकिन ये दोनों ही देश अपने फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी भारत के साथ शेयर नहीं करना चाहते हैं। हाल ही में ही हमने देखा है कि अमेरिका अपने F fifteen E X fighter jet को भारत को बेचना चाहता है, लेकिन अमेरिका ने बिल्कुल साफ कर दिया है कि हम अपने फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी भारत के साथ शेयर नहीं करेंगे। यही हाल फ्रांस का भी है, क्योंकि फ्रांस अपने फाइटर जेट की असेंबली लाइन को भारत के अंदर तो लगाना चाहता है, लेकिन फ्रांस का कहना है कि हम इस पूरी ही असेंबली लाइन का कंट्रोल अपने हाथों में रखेंगे, किसी भी भारतीय कंपनी को हम पार्टनर नहीं बनाएंगे।
और आपको बता दें कि अगर भारत की तरफ से फ्रांस के रफाल फाइटर जेट को खरीदने की कोशिश की भी जाती है तो ये फाइटर जेट हमारी वायुसेना को पांच सालों बाद मिलना शुरू होगा, क्योंकि इस समय फ्रांस के पास 124 की संख्या में रफाल फाइटर जेट के ऑर्डर पेंडिंग में पड़े हुए हैं, जिनको बनाने में फ्रांस को काफी आसानी से पांच सालों का समय लग जाएगा। लेकिन अगर हम ग्रिपेन ई फाइटर जेट को लेते हैं तो ये फाइटर जेट तीन सालों बाद ही हमारी वायुसेना को मिलने शुरू हो जाएंगे। ग्रिपेन ई फाइटर जेट की कीमत भी हमको एफ फिफ्टीन ई एक्स और रफाल फाइटर जेट के कंपैरिजन में बिल्कुल आधी पड़ने वाली है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको साब ग्रुप के इस ऑफर को एक्सेप्ट करना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.